नमस्कार दोस्तों, मैं ashwani_pandey, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। हाल ही में न्यूज आ रही है कि india और greece का जो एनुअल Air_force एक्सरसाइज है वो 18 से 28 अप्रैल के बीच में होगा mediterraneansea में। mediterraneansea वही सागर है जहां पे दोनों आमने सामने रहते हैं, greece और turkey, जो कि turkey ने हाल ही में pakistan को ड्रोन्स प्रोवाइड किए हैं। इसके बाद में ये एक्सरसाइज हो रही है और cyprus को बांटने की बार-बार कोशिश भी करता रहा है turkey. हाल ही में एक न्यूज ये भी आई है कि 400 मिलियन डॉलर का एक डील हुआ है Israel और greece के बीच में, जिसके तहत अब Greece Spike anti tank missile खरीदेगा Israel से। अब इसमें होता क्या है, india के पास भी है लेकिन थर्ड जनरेशन का है ये स्पाइक एंटी टैंक मिसाइल, इसकी रेंज सिर्फ 4 किलोमीटर है। लेकिन जो सिक्स जनरेशन का ये मिसाइल अभी बना है एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल, इसको अगर हेलीकॉप्टर से फायर किया जाएगा तो 50 किलोमीटर तक जाएगा। india ने जब 2019 में बालाकोट एयर स्ट्राइक किया था pakistan के ऊपर, उस टाइम पे इमीडिएट बेसिस पे खरीदा था 240 स्पाइक ATGM Israel से, और उसके बाद में अक्टूबर तक वहाँ पे डिप्लॉय भी कर दिया गया था, अभी भी डिप्लॉय है india के पास। इसके अलावा Akash air defence missile system है, वो भी जम्मू कश्मीर में डिप्लॉय किया गया है। ये हाई एक्सप्लोजिव एंटी टैंक होता है जिसको हीट बोलते हैं शॉर्टकट में। तो ये india के पास ऑलरेडी 240 स्पाइक ATGM है और अब greece भी खरीद रहा है, लेकिन वो सिक्स जनरेशन का खरीद रहा है जिसका रेंज ज़्यादा है, लगभग में 50 किलोमीटर है। देखो mediterraneansea में greece के 1000 से ज़्यादा आइलैंड हैं, इस वजह से कुछ आइलैंड जो हैं वो बहुत ज़्यादा नज़दीक में है turkey के। तो india क्या करता है, इसके साथ में एनुअल Air_force एक्सरसाइज करता है, जिससे क्या होता है कि turkey को ये कंट्रोल में ले लेता है और turkey को भी इससे ये फील होता है कि इन the future अगर मैंने greece के ऊपर दबाव डाला तो india उसका सपोर्ट करेगा। ओबियसली india मिलिट्री सपोर्ट नहीं करेगा, लेकिन greece उतना ही इंपॉर्टेंट पार्टनर है india का जितना कि Israel और फ्रांस है। हालांकि greece इतना ज़्यादा फेमस नहीं है india में ओबियसली, लेकिन greece एक NATO कंट्री है और turkey भी एक NATO कंट्री है। और NATO का जो आर्टिकल 5 है उसके हिसाब से देखा जाए तो NATO कंट्री अगर NATO कंट्री पे आक्रमण करेगी तो जो पहले आक्रमण करेगी उसको सारी NATO कंट्री मिलकर मारेंगी। लेकिन इस बात का भी ज़्यादा संभावना है कि turkey जल्द ही NATO से बाहर भी हो जाएगा, क्योंकि turkey और अमेरिका के रिलेशन बिगड़ रहे हैं दिन प्रतिदिन। तैयब अर्दोगान अगर दोबारा से इलेक्शन जीत जाते हैं, जो जनरल इलेक्शन होने वाला है 2024 में, तो इस बात का क्लियर चांस है कि NATO से बाहर हो जाएगा turkey. क्योंकि turkey क्या है, मिडिल पावर है, वो नहीं चाहता है कि अमेरिका के रिदम में रहकर आगे बढ़े। जो फ्रांस सोचता है सेम ऐसे turkey भी सोचता है कि हम भी सुपर पावर बन सकते हैं। india के इसमें सुखोई 30 MKI जाएंगे 5, और जो greece है उसके पास भी राफेल है, तो वो अपने राफेल और अन्य जो F-16 fighter jets हैं उनको इसमें यूज करेगा और पूरे mediterraneansea में हाई स्केल पे ये ट्रेनिंग होगी, जिसमें ज्वाइंट अटैक वगैरह का भी एक्सरसाइज किया जाएगा कि मतलब दोनों देश साथ में मिलकर किसी एनिमी पर किस तरह से इन the future attack कर सकते हैं। जो Israel का स्पाइक मिसाइल है ये ऑलरेडी 40 कंट्रीज़ ने खरीद रखा है, जिनमें से 19 यूरोपीय यूनियन में से हैं और NATO मेंबर्स भी हैं कुछ उसमें से। 34,000 से भी ज़्यादा स्पाइक मिसाइल का प्रोडक्शन हो चुका है Israel में और 6,000 से ज़्यादा मिसाइलें अब तक फायर्ड की जा चुकी हैं। इस मिसाइल को 45 डिफरेंट प्लेटफॉर्म से लॉन्च किया जा सकता है, जिसमें लैंड, एयर और सी है।
अब इससे क्लियर ये होता है कि राफेल india के पास भी है, Greece के पास में भी है। स्पाइक मिसाइल सिस्टम अब Greece के पास में भी हो जाएगा, india ने 2019 में ही ले लिया था अक्टूबर तक। india और Israel के रिलेशन अच्छे हैं, india और Greece के रिलेशन अच्छे हैं, फ्रांस के साथ में और Israel के साथ में, दोनों के साथ में अच्छे हैं। अल्टीमेटली देखा जाए तो ये कि ये डिफेंस के मामले में तो ये एक साथ में खड़े होते हैं, डिप्लोमेटिकली भी एक साथ में खड़े होते हैं, क्योंकि mediterraneansea का जो इशू है वो india राइज करता है, साइप्रस के लिए भी राइज करता है, और ये बहुत बड़ा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है Turkey के लिए। Turkey pakistan के मामले में तभी शांत रहेगा जब उसके जो हित हैं उस पर india नज़र रखेगा, आए दिन उस पर बयान देता रहेगा। यही हुआ था लास्ट टाइम पे, यह जयशंकर साहब विदेश मंत्री से मिले थे Turkey के, और उसके बाद साइप्रस के विदेश मंत्री से मिले थे, और उन्होंने कंसर्न राइज किया था कि इस तरह से साइप्रस का बंटवारा नहीं होना चाहिए, जो डुअल नेशन की थ्योरी है Turkey की साइप्रस के बारे में वो बिल्कुल ना हो। Turkey चाहता है कि वो दो देशों में बढ़ जाए, साइप्रस खुद में बहुत छोटा सा है, उसमें से भी एक देश बने मुस्लिम राष्ट्र और एक बने क्रिश्चियन राष्ट्र, ऐसा चाहता है Turkey. अब इससे होगा क्या इन द फ्यूचर कि Turkey दबाव में रहेगा, क्योंकि जितना ही ज़्यादा अच्छा कोलेब्रेशन होगा Greece के साथ india का, उससे Turkey हमेशा दबाव में रहेगा। और इसकी जो पहल है वो हमेशा Greece करता है। Greece के मंत्री लोग बार बार बोलते हैं कि हम चाहते हैं कि india के साथ में हमारा जो मिलिट्री स्टेबलाइजमेंट है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाए, हम चाहते हैं कि मिलिट्रीली हमारा ज़्यादा कोऑपरेशन रहे india के साथ में, क्योंकि Greece कमज़ोर पड़ता है कंपेरेटिवली Turkey. Turkey काफ़ी पावरफुल है अगर देखा जाए यूरोपियन कंट्रीज़ में। तो ऐसे मोमेंट में क्या है कि india को चाहिए कि ज़्यादा कोलेब्रेशन बढ़ाए और Turkey को कॉन्फिडेंस में ले कि आप अगर कुछ भी करोगे pakistan के सपोर्ट में तो फिर आप भी देख लेना कि आपका जो ये आइलैंड वाला मामला है हाथ से निकल जाएगा।